ॐ श्री गणेशाय नमः। नमः संस्कृताय। गजाननं भूतगणादिसेवितं कपित्थजम्बूफलचारुभक्षणम् उमासुतं शोकविनाशकारकं नमामि विघ्नेश्वरपादपङ्कजम्। या कुन्देन्दुतुषारहार धवला या शुभ्रवस्त्रावृता या वीणावरदण्डमण्डितकरा या श्वेतपद्मासना या ब्रह्माच्युतशङ्करः प्रभृतिभिर्देवैः सदा वन्दिता सा मां पातु सरस्वती भगवती निःशेषजाड्यापहा। शुक्लां ब्रह्मविचारसार परमामाद्यं जगद्व्यापिनीं वीणापुस्तकधारिणीम् अभयदां जाड्यान्धकारापहां हस्ते स्फाटिकमालिकां विदधतीं पद्मासने संस्थितां वन्दे तां परमेश्वरीं भगवतीं बुद्धिप्रदां शारदां। सरस्वती नमस्तुभ्यं वरदे कामरूपिणीं विद्यारंभं करिष्यामि सिद्धिर्भवतु मे सदा। सभी लोगों को नमस्कार। मैं प्रकाश सर वाराणसी से आप सभी लोगों का E-Learning With Durgesh में एक बार फिर से स्वागत करता हूं। और आज हम सभी लोग फिर से सॉल्व करेंगे बहुत सारे प्रश्नों को, एक पूरा का पूरा सेट जो कि CTET और एमपी टेट इन दोनों परीक्षाओं के लिए बहुत ही हेल्पफुल होने वाले हैं। तो चलिए सबसे पहला क्वेश्चन आज का हम लोग लेते हैं। आज का जो सबसे पहला क्वेश्चन है वह होगा कि छात्राणाम, ध्यान से रखिएगा, पहले तो निर्देश दिया गया है कि सर्वाधिकं समीचीनं विकल्पं चित्वा निम्नलिखित प्रश्नानाम उत्तरं दीयताम्। कह रहे हैं, इसमें से कह रहे हैं कि सर्वाधिक समीचीन विकल्प को चुन करके निम्नलिखित दिए गए प्रश्नों के उत्तर को दीजिए। तब यहाँ पर सर्वाधिक समीचीन, जो सबसे अधिक सबसे बेस्ट उत्तर आपको लगता है उसको चुन कर करके आपको यहाँ पर उत्तर करने हैं। प्रश्न क्या है? छात्राणां भाषण कौशल विकासार्थं ध्वनिक्रमस्य उपयोगः कथं करणीयः। छात्रों के भाषण कौशल के विकास के लिए किस कौशल के? भाषण कौशल। हम बताते हैं कि बनाते बनाते कला और गाते गाते गला दोनों बेस्ट हो जाता है, अच्छा हो जाता है। तो ध्यान देना, भाषण कौशल के विकास करना है। तो छात्राणां भाषा भाषण कौशल विकासार्थम ध्वनिक्रमस्य उपयोगः कथं करणीयः, किस तरीके से करना चाहिए।
भाषण युक्त श्रुतलेख के द्वारा, या व्यंग्य चित्राणाम अथवा अन्य दृश्य सामग्र्याः प्रयोग द्वारा, मूल तत्वाधारित कथायाः विवरण कथा द्वारा, या अभिसंचित ध्वनि श्रवण पश्चात श्रुत सामग्री आधारीकृत्य व्याख्या द्वारा अथवा कथा कथन के द्वारा। तो अब यहाँ पे देखो कि इसमें भाषण कौशल का विकास कैसे होगा। भाषण कौशल का विकास, तो आप ध्यान दीजिएगा, अभिसंचित ध्वनि श्रवण पश्चात सुनी हुई ध्वनि को के बाद में, माने अगर जो भी चीजें हम, हमको बोलना उस समय अगर हम कुछ सीख रहे हैं तो सुनी हुई ध्वनि ना, अभिसंचित ध्वनि श्रवण पश्चात श्रुतम आधारीकृत, श्रुत जो सु-, सुने हैं उस पर आधार कर करके, अर्थात उस पर आधारित व्याख्या द्वारा अथवा कथा कथन के द्वारा, या तो आप व्याख्या करें या फिर, अ, कथा कथन के द्वारा, इससे क्या होगा, भाषण कौशल का विकास होगा। तो इस यहाँ पे आप ध्यान दीजिएगा, ऑप्शन जो हो जाएगा क्या, डी करेक्ट हो जाएगा, बढ़िया हो जाएगा, अच्छा है यहाँ पर डी, इसलिए। नेक्स्ट क्वेश्चन है, एकालाप द्वारा, एक अलाप ना, एकालाप द्वारा त्रयाणाम उपकौशलानाम आकलन क्रियते। तीन उपकौशलों का आकलन किया जाता है, तो वह तीन उपकौशल कौन कौन से हैं? वो एक अलाप होता है, उसमें स्वर लहरी, ध्वनि गुण, गति, ध्वनि गुण शैली, वक्तृ प्रस्तुति, वक्त्रानुमानम स्वर लहरी संदर्भ, भावभंगिमा, वक्त्रानुमानम वक्तु और एक प्रस्तुति। ध्यान देना, यह जो प्रस्तुति है ये वक्त कहने की प्रस्तुति है, ये प्रस्तुति तरीका ये भी नहीं देखा जा रहा है, और यहाँ पे भी दोनों है तो दोनों कट जाएंगे। रही बात यहाँ पर अब वक्त्रा अनुमानम, यहाँ पर अनुमान किया जा रहा है, ये भी सही नहीं है, दोनों कट कर देना। क्या हो जाएगा, स्वर लहरी, टोन जो है और ध्वनि का गुण क्या है, गति क्या है, ये चीजें देखी जाती हैं अलापने में। ठीक है, तो एक अलाप के द्वारा तीन उपकौशलों का आकलन किया जाता है, वे तीन उपकौशल टोन है, ध्वनि गुण है और गति है। नेक्स्ट क्वेश्चन, प्रश्न संख्या तीन पर आप लोग आइएगा। क्वेश्चन है, भाषा अर्जन दृष्टया, भाषा अर्जन के दृष्टि से असम्यक परिवेषण अभिप्राय अस्ति। जो असम्यक, असम्यक मतलब सम्यक मतलब होता है भली भांति, जो उचित हो, जो सही हो, समुचित जो हो। असम्यक माने जो असमुचित हो, जो सही ना हो ठीक से ना। तो भाषा अर्जन दृष्टिया असम्यक परिवेशेण अभिप्राय अस्ति, असम्यक परिवेश से अभिप्राय है किस बात का? लक्ष्य भाषायाः प्रयोगः न क्रियते, यदा कदा अनुवादस्य अपि साहाय्यं स्वीक्रियते, कथा कक्षायां छात्राः अपि सक्रियाः भवन्ति, या लक्ष्य भाषा पाठन समये मातृभाषायाः प्रयोगः यदा कदा क्रियते। प्रश्न संख्या तीन, तीसरे में आप ध्यान देना, असम्यक माने गलती जो होगी उसको देखना है, मतलब जो, जो यहाँ सही नहीं है उसको आपको छांटना है। ठीक है जी, बिल्कुल सभी लोग, आप लोग क्लास में आइए।
तो न्यूज़ सी लग रही है, न्यूज़ सी लग रही है, अच्छा चलिए बहुत अच्छा, न्यूज़ ही सही। तो चलिए इस प्रश्न का उत्तर आप सभी लोग यहाँ पर करें। और भाषा अर्जन की दृष्टि से असम्यक परिवेश से अभिप्राय, तो असम्यक मतलब लक्ष्य भाषा या प्रयोग नहीं करते, मतलब अगर हम जिस भाषा का, जिस भाषा को सिखा रहे हैं उसी भाषा का प्रयोग नहीं कर रहे हैं तो यह क्या है, बिल्कुल अनुचित है, ठीक। और यहाँ असम्यक ही छांटना था, अर्थात ए वाला इनकरेक्ट हो जाएगा। इसके हिसाब से तो असम्यक है तो अब ए करेक्ट माना जाएगा, ठीक है, मतलब यह सही नहीं है। मान लीजिए कहते क्या सही है, तो यह यह गलत है, यह गलत तथ्य है ना कि भाषा हम पढ़ाएं और भाषा लक्ष्य भाषा का प्रयोग ही ना करें, अंग्रेजी क्लास में अंग्रेजी का प्रयोग ना करें, संस्कृत क्लास में संस्कृत में प्रयोग करें, ऐसा नहीं बात है। और ये सब सारी बातें लगभग सब कुछ मान ली जाती हैं कि ये सब सही है, परिवेश में मानी जाएंगी सही परिवेश में, और उसको नहीं माना जाएगा। वो सबसे खराब वाला था, रद्दी वाला था, इसलिए उसको छांट करके अलग। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, द्वंद्व समासस्य उदाहरणम। द्वंद्व समास का उदाहरण है। थोड़ा सा आप लोग ऑप्शन को ध्यान से देखिए, ज्यादा जल्दबाजी में ऐसे ही डी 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 और सी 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 करोगे सब लपेट में जाओगा, निगेटिव चीजें उसमें छांटनी थी तो ध्यान देना। द्वंद्व समासस्य उदाहरणम, और जो तीन चीजें हैं वो बाकी चीज उससे उससे तो थोड़ी अच्छी ही थी, ठीक है, वो सबसे ज्यादा निगेटिव था। यहाँ देखिए द्वंद्व समास से उदाहरण, द्वंद्व समास का उदाहरण क्या होगा, राम कृष्ण, ठीक, राम कृष्ण, राम च कृष्ण च राम कृष्ण, यहाँ से द्वंद्व समास का उदाहरण हो जाएगा। ये तो सरल क्वेश्चन रहा। प्रश्न संख्या पांच में आते हैं, ये भी बढ़िया है, ध्यान देना। परिप्रश्नेन अधिगमनेन अभिप्राय अस्ति। परिप्रश्न से अधिगमन से अभिप्राय है। परिप्रश्न के अधिगमन मतलब क्या होता है कि कोई समस्या बच्चा लाया, उस समस्या से हमको कुछ सीखना है, तो इस पे हम लोग क्या करते हैं, इस पर आधारित कुछ प्रश्न करते हैं, प्रश्नोत्तरी करते हैं, प्रश्न प्रश्नोत्तर के माध्यम से इसमें कुछ सीखते हैं। तो इससे सीखने का अभिप्राय क्या है, व्याख्या समय सार्थक ध्वनि नाम उच्चारणम, व्याख्या समय में सार्थक ध्वनियों का उच्चारण करना, या प्रश्न समस्या नाम समाधानम समाधान से प्रयास, या प्रश्नों के द्वारा ही समस्याओं का समाधान के प्रयास, या फिर भाषा शिक्षणार्थम सिद्धांत प्रतिपादनम, भाषा शिक्षण के लिए सिद्धांतों का प्रतिपादन, या व्यवस्थित रूपेण विषय सामग्री प्रस्तुति, व्यवस्थित रूप से विषय सामग्रियों की प्रस्तुति। अभी अभी हम यहाँ बताए हैं कि कोई भी अगर समस्या आ रही है तो उसी समस्या पर प्रश्नों के द्वारा ही समस्या के समाधान के प्रयास करने को ही हम लोग बोलते हैं परिप्रश्नेन आधारित अधिगमनेन, ठीक है। तो क्या मिल जाएगा प्रश्न संख्या पांच में उत्तर क्या मिलना चाहिए, क्या मिलना चाहिए, बी मिलना चाहिए कि प्रश्न के द्वारा द्वारा ही समस्या समाधान का प्रयास करना ही परिप्रश्न आधारित अधिगमन कहा जाता है। प्रश्न संख्या छह, भाषा शिक्षणार्थम महत्वपूर्ण अवस्था अस्ति। भाषा शिक्षणार्थम माने भाषा शिक्षण के अर्थ में, अर्थात भाषा शिक्षण के लिए महत्वपूर्ण अवस्था है, महत्वपूर्ण अवस्था मानी जाती है। कौन? जब, यदा माने जब विद्यार्थिनः तार्किक चिंतन युक्ता भवन्ति, विद्यार्थी तार्किक चिंतन युक्त हुए। तार्किक चिंतन युक्त से जानते हैं क्या मैथमेटिक्स के लिए उपयोगी होता है। यहाँ भाषा शिक्षण है, ध्यान देना, भाषा शिक्षण यहाँ पे जरूरी है, इस पे हमको ध्यान देना। यदा छात्राः अर्थ प्राप्त्यर्थम शब्दकोशान् द्रष्टुम समर्था भवन्ति, जब छात्र अर्थ प्राप्ति के लिए शब्दकोश अर्थात डिक्शनरी को देखने के लिए समर्थ होते हैं, या यदा छात्राः प्रश्नान् प्रष्टुम समर्था भवन्ति, जब छात्र प्रश्न पूछने हेतु समर्थ होते हैं, या फिर यदा बालाः या वहीं यदा छात्र यदा छात्राः भाषार्जने सक्षमाः भवन्ति, जब भाषा अर्जन में सक्षम होते हैं। इसमें एक ये दो तो ऐसे कट गए। कुछ लोग कहते हैं कि प्रश्न पूछने के लिए जब समर्थ हुए तब, फिर प्रश्न पूछे तो बहुत सस्पेंशन मिलेगा, ठीक है। उससे ज्यादा ऑप्शन आपका करेक्ट नीचे वाला दिया गया है कि जब बच्चा भाषा अर्जन में सक्षम हुए तब आप उसको भाषा शिक्षण मतलब उसके साथ उसको आप भाषा सिखाएं जब वो अर्जन कर सके। अब वो अर्जन कर सके यह किस अवस्था में है, तो अब ये या तो यह देखो उम्र वाइज पूछें कि किस साल से किस साल तक ऐसे क्वेश्चन रहे तब तब आपका एग्जैक्टली पता चलेगा कि हाँ दो साल से छह साल से पाँच साल से आठ साल से जिस भी आप अवस्था में जाने तब सीडीपी लगाओगे। अभी तो वही हुआ कि बच्चे को साइकिल कब चलाना कब चलाना सिखाना चाहिए, तो आप ये कहिए कि जब बच्चा साइकिल सीखने लायक हो। हैं? अब कब कब सीखने लायक होगा, मतलब यह ऑप्शन जब हम पढ़ते हैं, जब इस वाले क्वेश्चन को हम पढ़ते हैं तो हमको मन ही मन जो है थोड़ा सा आ, मतलब ऐसा लगता है कि अगर हम आपसे बोलें कि बच्चे को खाना कब कब देना चाहिए, तो जब बच्चा जब बच्चा खाना खाने लायक हो जाए। या एक सबसे अच्छा सिंपल एग्जाम्पल हमको लगा कि बच्चे को साइकिल कब सिखाना चाहिए, जब बच्चा साइकिल सीखने लायक हो जाए। अरे क्वेश्चन ही तो वही है कि कब कब देना चाहिए। तो ऐसे प्रश्न और ऐसे उत्तर को अब हम क्या बताएं, फिलहाल यह दिया गया है तो इस डी वाले का आंसर सही हो जाएगा। ठीक, नेक्स्ट क्वेश्चन देखो, सारांशम लेखितुम आवश्यके द्वि कौशले स्तः। सारांश लिखने के लिए आवश्यक दो कौशल हैं, कौन कौन से दो कौशल माने जाएंगे? स्वशब्द ही पाठ्य वस्तु न पुनर्लेखनम, अपने शब्दों में ही पाठ्य वस्तु को फिर से लिखने वाला कौशल हो, या मुख्यम सामान्यम च बिंदु संज्ञानम, मुख्य और सामान्य बिंदुओं का ज्ञान हो उसको। सम्यक लेखने योजका नाम प्रयोग है, सम्यक माने भली भांति से लिखते लिखने के लिए योजक चिन्हों का जो है सब तमाम चीजों का उसका प्रयोग। शब्दानाम स्थाने संकेतानाम प्रयोग सम्यक लेखनम, शब्दों के स्थान पर संकेतों के प्रयोग का सम्यक रूप से लेखन आना चाहिए तब। तो अब आप लोग खुद ही सोच लो, आप लोग खुद सोचो, उसमें पूछा है कि दुई कौशल बताइए, तो और आप सब जैसे यहाँ पे अगर हम देखें स्वशब्द ही अपने शब्दों में पाठ्य वस्तु का पुनर्लेखन, यहाँ कौन दूसरा कौशल है, दो सौ कौशल तो बातें नहीं किया जा रहा है तो कट हो जाएगा।
मुख्य और सामान्य, यहाँ दो है, मुख्य और सामान्य। सम्यक लेखन है इसका नाम प्रयोग है, इसमें भी दो नहीं है, यहाँ भी जो है दो बात नहीं कही जा रही, दो बात तो केवल बी में कही जा रही है। तो इस हिसाब से भी आप प्रश्न संख्या सात का जो उत्तर, यहाँ सात आप लिख लीजिए, प्रश्न संख्या जो सात है, सातवें का उत्तर क्या हो जाएगा, मुख्यम सामान्यम च बिंदु संज्ञानम। अर्थात जो भी आप पैराग्राफ या जो भी आप कहानी पढ़े हैं उसमें मुख्य बात क्या है, उसकी सामान्य बात क्या है, ये आपको अगर पता हो जाएगा, ज्ञान आपको पता हो जाएगा, निश्चित तरीके से जब आप उस कहानी को लिख रहे होगे अपनी भाषा में, तो आप क्या चीज़ें छोड़नी चाहिए, क्या लेनी चाहिए, ये सब आपके दिमाग में ऑटोमेटिक आ जाएगा। जैसे कुछ लोग कहते हैं गुरुजी एक इंपॉर्टेंट नोट्स बना कर दे दीजिए, तो नोट्स बनाने का क्या मतलब है, जो मुख्य चीज़ें वो ना छूटने पाएँ और जो सामान्य चीज़ें हैं वो सामान्य रह जाएँ या जो निरर्थक है उसको छोड़ दिया जाए। तो एक कब होगा, जब ज्ञान रहेगा तब ना, जब पढ़ोगे तब ना, तो उसमें माना जा रहा है खूब ज्ञानी हो तब। तो नोट्स कब बनाना चाहिए, खूब कई बार जब पढ़ लो तब, जब कई बार पढ़ ही लिए तो नोट्स बनाने की जरूरत नहीं पड़ेगा। तो चलिए आगे देखते हैं, पक्का पक्का कच्चा कच्चा। यदा छात्राः कालस्य अवधारणम् अवगन्तुं समर्थाः न भवन्ति, जब बच्चा काल अर्थात टेंस वाला काल ना, भूतकाल भविष्यत काल, एक काल जो आप पढ़ते हैं आप लोग लकार वाला, उसकी अवधारणा उसको समझने में, अवधारणम अवगंतुम उसकी अवधारणा को समझने में समर्थ नहीं होते हैं, तदा उपचारात्मकम कार्यम किम भविष्यति, तब उसके लिए जो उपचारात्मक कार्य होना चाहिए वो क्या होगा, वह क्या होगा बताओ। ठीक है, तब क्या बनेगा। ध्यान से सभी लोग सुनिए, लेसन को शेयर कीजिए, क्लास के लिंक को शेयर कीजिए, और सभी लोग ससमय अब जो है इस नए टाइम पर हम लोग आ मिलते हैं, इस टाइम पर आप सभी लोग रहिए और निश्चित मानिए कि बड़े अच्छे से अगर आप ध्यान दे दो लोग ना तो क्वेश्चन बनने लगेगा, और किसी किसी साल में क्वेश्चन बहुत ही सरल बन के आया है। जब छात्र काल अर्थात लकार के अवधारणा को समझने के लिए समर्थ नहीं होता है तो उसके लिए उपचारात्मक शिक्षण क्या होना चाहिए। संबद्ध सूत्रा रटनम गलत, संबद्ध लकारानाम अभ्यास, ध्यान देना अभ्यास और स्मरण ये दोनों अलग है, और रटना ये मतलब जबरदस्ती वाला बात होने लगी, तो ये अभ्यास को भी नहीं लेते हैं, स्मरण को ले देंगे। तो स्मरण वाला ध्यान देना कि बार बार पुनः पुनः जो है पुनः पुनः स्मरणम लकार अनुगुणानाम रूपाणाम, मतलब लकारो उसके अनुसार जो लकार चाहिए और उसके रूप जो होंगे उनको बार बार क्या करें, रिवाइज करें, ये बात हो सकता है। अच्छा, बार बार रिवाइज करें और बार बार पढ़ करके रटें, ये दोनों बात यहाँ पे अलग है। संदर्भ के अनुसार भाषा अभ्यास करें, केवल संदर्भ के अनुसार सही नहीं है, बल्कि वो चूंकि वो पूरा का पूरा काल का अवधारणा ही नहीं सही है उसका, तो इसके लिए कहा जा रहा है कि लकार के अनुसार लकारानुगुणम लकार लकारानुगुणम रूपाणाम पुनः पुनः स्मरणम, ठीक है। तो स्मरण करने की बात पर जोर देंगे, रटने वाला और अभ्यास, अगर कई बार हम कहें कि हम रट नहीं रहे, हम अभ्यास कर रहे हैं, तो रटने से थोड़ी सी बात तो सही कर रहे हो, ठीक अब लेकिन अब एग्जैक्टली छात्र छात्रा सर्वदा आनंदेन, छात्रा सर्वदा आनंदेन कार्य निमग्न, छात्र सर्वदा आनंदेन कार्य निमग्ना भवन्ति, छात्र सर्वदा छात्र सर्वदा आनंदेन कार्य निमग्ना, ये रटना हो गया, माने एक तरीके से एकदम रट्टा मार रहा है एक एक लाइन का ऐसे। और केवल ऐसे पढ़ लिया सतत मूल्यांकन अंतर्गत क्या होगा, फिर उसको देखा, ये टिक किया गया, ये रिवीजन हो गया एक तरीके से। स्मरण करना मतलब एक बार पढ़ लिया है तो बैठ कर करके एक बार चिंतन मनन करे, फिर से उसको दिमाग थोड़ा जोर लगाए, सोचे समझे, वह आपका स्मरण हो जाता है। फिर से बार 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 उसको दिमाग में लाएगा, वह हो जाता है। इसमें आओ, सतत व्यापक मूल्यांकन अंतर्गत, सतत व्यापक मूल्यांकन के अंतर्गत क्या होता है? छात्रा सर्वदा आनंदेन कार्य निमग्ना भवन्ति, छात्र सदैव आनंद से कार्य में मस्त होते हैं, कार्य में कार्य में लगे होते हैं। छात्राः शैक्षणिक भारम अधिकम निर्वहन्ति, अब ये तो नहीं होगा। छात्रः पूर्णतया अध्यापकानां नियंत्रण सन्ति, पूर्णतया नहीं होगा ऐसा। छात्राणां मूल्यांकन आकलनम नियमित रूपेण क्रियते। अब देखो ए और डी में क्या सही करोगे? सतत व्यापक मूल्यांकन के अंतर्गत छात्रों के मूल्यांकन और आकलन नियमित रूप से किया जाता है, यह बात सही है। आनंद में कार्य में मस्त रहते हैं नहीं रहते हैं सदैव, वो अलग उनकी अपनी समस्या। होता क्या है सतत व्यापक मूल्यांकन में? तो छात्रों का मूल्यांकन आकलन जो है उसका नियमित रूप से किया जाता है। डी ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। सतत व्यापक मूल्यांकन से क्वेश्चन हर साल आता है, मूल्यांकन से क्वेश्चन आता है, उपचारात्मक शिक्षण से आता है, निदानात्मक या उपचारात्मक दोनों से मिला के आ जाता है। भाषा कौशल से तीन चार क्वेश्चन निकल के चले आते हैं, ठीक है। तो आप इन सब चीजों को बिल्कुल ना छोड़ें। टीएलएम से आ जाता है। सृजनात्मक पठनस्य उदाहरणम, अब बताओ सृजनात्मक पठन का उदाहरण क्या होना चाहिए, क्या है? संबद्ध सूचनार्थम अंतर्जाल दर्शनम करें, संबंधित सूचना को इंटरनेट पर देखना, इंटरजाल दर्शन मतलब इंटरनेट होता है ना। भिन्न दृष्टिकोणेन नाटकीकरणम भूमिका निर्वहणम पुनर्लेखनम च, भिन्न दृष्टिकोण से नाटकीकरण की भूमिका निर्वहण और उसका पुनर्लेखन। ध्यान देना, सृजनात्मक पूछ रहे हैं। अर्थ प्राप्त्यर्थम वाचनम, अर्थ प्राप्ति के लिए वाचन या परामर्शन कार्य ग्रंथालय अधिकम करणीय, परामर्श कार्य के लिए ग्रंथ का, ग्रंथालय में अधिक कार्य करने, अधिकम करणीय माने ग्रंथालय वाला कार्य करें, ग्रंथ से संबंधित जितनी भी चीजें उसमें काम करें। तो ये बात एक बिल्कुल नहीं है। अर्थ प्राप्ति वाचन से कोई यहाँ मतलब नहीं है, समय सूचनाओं को इंटरनेट पे चल के देखें ये भी नहीं है। क्या है? भिन्न दृष्टिकोण, भिन्न दृष्टिकोण से नाटकीकरणम भूमिका निर्वहणम और पुनर्लेखन, निर्वाह और पुनर्लेखन क्या हो जाएगा? संबंधित चीजें हो जाएगा। क्रिएटिव पूछ रहे हैं यहाँ पे, तो क्रिएटिव वाले में आपका पीछे। नेक्स्ट क्वेश्चन ध्यान दीजिएगा। एक इस वाले शब्द को, इस वाले शब्द को दिमाग में रख लेना क्योंकि यह कई बार आता है।
विहंगम दृष्टिया अर्थात स्कीमिंग कहा जा रहा है कि स्कीमिंग पढ़ने माने इस तरीके से पढ़ने से अभिप्राय क्या है, माने विहंगम रूप से, विहंगम दृष्टिया पढ़ने पठने न अभिप्राय अस्ति, माने इस तरीके का पढ़ना क्या है। कोई एक बार होता है केवल ऐसे ऐसे पढ़ लेता है, लाइन दौड़ा पढ़ लेता है, पूरे पेज पर एक बार दृष्टि डाला, ऐसे ऐसे देख लिया, ऐसे देख लिया। कोई होता है क्या कि एक एक शब्दों को बैठा बैठा के पढ़ता है, ठीक, इस तरीके पढ़ना क्या होता है, इस तरीके पढ़ना क्या होता है। हालांकि मौन वाचन और सस्वर वाचन इसके अंदर की बात है यह, ठीक है, इसके अंदर की बात है। तो विहंगम दृष्टिया पठने इस तरीके से पढ़ने का क्या मतलब, जब आप लोग रिवीजन वगैरह कर रहे होते हैं उसमें आप लोग ध्यान दीजिएगा किस तरीके से पढ़ते हैं। विशिष्टम अर्थम, विशिष्टम दृष्टिया पठने का मतलब बता रहे हैं कि विशिष्ट अर्थ के लिए, विशिष्ट अर्थ में अथवा सूचना को प्राप्त करने के लिए संपूर्ण पाठ्य वस्तु को गंभीरतापूर्वक पढ़ना, या फिर लिखित सामग्रिया सार्थक सूचना नाम प्राप्तुम पठनम, या फिर पठित सामग्रिया विचारार्थम, पठित सामग्रियों के विचार के लिए निहित अर्थ या सूचना निर्णय, इन सब के लिए पढ़ना, या सामान्य भावार्थम विचाराम विचारम, सामान्य भाव के अर्थ के लिए विचार अथवा सार प्राप्त करने के लिए पाठ्य वस्तु को शीघ्र रूप से पढ़ना ही विहंगम दृष्टि कहलाता है। क्या कहा जाएगा इसमें से, क्या कहा जाएगा? तो यही है, डी ही है कि सामान्य भाव के लिए, विचारों के लिए या सार प्राप्त करने के लिए पाठ्य वस्तु को शीघ्र रूप से पढ़ लेना ही विहंगम दृष्टिया कहलाता है, अर्थात विहंगम रूप से पढ़ना कहलाता है। ठीक, सामान्य रूप से, बहुत ज्यादा गहराई में नहीं, बहुत बहुत हल्के में नहीं, एक सामान्य रूप से बस पढ़ते चले जाओ, पढ़ते चले जाओ, बहुत ज्यादा देर तक रुकना नहीं है, उस तरीके से पढ़ना विहंगम दृष्टिया होता है। पाठ्य वस्तु समग्रता इत्यनेनाभिप्रायः अस्ति। पाठ्य वस्तु की जो समग्रता होती है इससे क्या अभिप्राय है, चलो बताओ, ठीक बताओ हम। हाँ, गुड़ दोपहरिया, गुड़ दोपहरिया, क्या बात है, हाँ? मटर गश्ती बहुत है, हैं? हाँ, आप लोग जो है चलिए पढ़ते रहें, न तो लिट्टी न चोखा न बाटी, कुछ न दाल, बस केवल और केवल मटर गश्ती। पट प्रश्न संख्या बारह क्या हो जाएगा? कस्मिन कस्मिन् अनुच्छेदे प्रदत्त सूचना अनुगुणम प्रस्तुतिकरणम। पाठ्यवस्तु समग्रता से क्या मतलब है? किसी अनुच्छेद में दिए गए सूचना को अन, उसको समझ करके प्रस्तुतिकरण उस पर आधारित, ये चीज नहीं सही लग रहा है। दीर्घ अनुच्छेदात सूचना, ये दीर्घ वाला तो बिल्कुल खत्म। विभिन्न अनुच्छेदेषु वाक्येषु वा, विभिन्न अनुच्छेदों और या वाक्यों को परस्पर संबद्धता दर्शतुम में परस्पर संबद्धता को दर्शाने के लिए सर्वेषां नाम पदानाम प्रयोग।
या कथा वर्णनानुगुणम अनुच्छेद व्यवस्था, ये भी सही आपका नहीं लग रहा है। प्रश्न संख्या बारह में उत्तर क्या बनना चाहिए? विभिन्न अनुच्छेदों या वाक्यों में परस्पर संबद्धता दर्शाने के लिए सभी नाम पदों का प्रयोग, यही पाठ्य वस्तु की समग्रता है ना। सर्वेषां नाम पदा मतलब कुछ छूट न पाए, इसी समझ में आ जा रहा है कि समग्रता यहाँ पे आ जा रही है। सी आपका बिल्कुल करेक्ट है। चलो प्रश्न संख्या तेरह में देखते हैं। <coughs> अधिकृत श्रवणेन अभिप्रायः अस्ति, अधिकृत श्रवणेन अभिप्रायः अस्ति। ठीक है, आगे देखते हैं। अधिकृत श्रवणेन अभिप्रायः अस्ति। अब देखो श्रवण जिसको पता होगा कि श्रवणम क्या है, श्रवणम क्या है, वो बिल्कुल कर सकते हैं। इसी के साथ ही हम बता दें कि एप्लीकेशन पे जो है पूरी की पूरी जो क्लास है डिटेल वाली वो चल रही है, जिसका हम साठ दर्शन आप लोगों को थोड़ा सा करवा दें ताकि आप लोगों को स्पष्ट हो जाए कि हाँ वह किस तरीके का है। ये वाली क्लास का, ये जो क्लास है ये पूरी तरीके से संस्कृत शिक्षण का विशिष्ट उद्देश्य, संस्कृत शिक्षण का प्राथमिक माध्यमिक स्तर पे क्या होगा, उच्च स्तर पे क्या होगा, इस तरीके से बहुत सारे जो यहाँ पर संस्कृत शिक्षण वाले क्लास हैं, ये वाला पूरा पूरा चल रहा है। उस क्लास में जो लोग नहीं जुड़ पाए हैं वो बिल्कुल अपना जुड़ने का पूरा इंतजामात कर लें। नीचे चल रहे नंबर पे आप बिल्कुल जा कर के संपर्क कर लें और पूरी पूरी इन्फॉर्मेशन आपको दे दी जाएगी। ठीक है, तो अभी चलिए हम लोग बात करते हैं सीधे इस वाले क्लास में जहाँ पे हैं। अधिकृत श्रवणेन अभिप्रायः अस्ति। अधिकृत श्रवण से अभिप्राय है किससे? श्रवण होता क्या है जानते हैं आप लोग, ध्यान दीजिए। हाँ, बड़ा वाला क्वेश्चन कर ही दो, ठीक है, बड़ा वाला कर ही दो, जो भी है सब बड़े वाले में लपेटो। तो यहाँ पे क्या होगा, देखो जब पठन का मतलब होता है पढ़ करके अर्थ ग्रहण करना, श्रवण का मतलब होता है सुन करके अर्थ ग्रहण, मतलब ऐसा ना हो कि केवल बस पढ़ते जाओ पढ़ते जाओ कुछ समझे में नहीं आ रहा है, वो अधिकृत श्रवण नहीं होगा। तो क्या होगा, सा परिस्थिति ही यदा श्रवण सत्रे संपूर्ण कार्यम करोति, वह परिस्थिति के अनुसार पूरे श्रवण श्रवण सत्र में संपूर्ण कार्य करता है, संभाषण रूपेण, संभाषण रूप से अथवा अभिलेखन रूप से, स्वाभाविक संभाषण श्रवणम, स्वाभाविक रूप से संभाषण का श्रवण करना। अधिकृत श्रवण से ध्यान देना, अधिकृत मतलब जब हम सुने तो वो पूरा पूरा दिमाग में बैठे भी ना, ध्यान पूर्वक वाली बात है यहाँ पे। अध्यापक द्वारा उच्च ही पठित सामग्री, अध्यापक के द्वारा जो ऊंचे रूप में, जो उच्च स्वर में जो पढ़ाई जा रही है या संभाषित सामग्री है उसको सावधान होकर सुने। तो अब आराम से बोलेगा तो नहीं सुनोगे, ऊंचे बोलोगे तो सुनेगा, सुन, ऊंचे बोलेगा तो सुनोगे, ये भी पूरी तरीके से सटीक नहीं है। विशिष्ट सूचना प्राप्त अवधान पूर्वक श्रवणम, विशिष्ट सूचना की प्राप्ति के लिए ध्यान पूर्वक सुनना, ध्यान पूर्वक सुनिए, समझते रहिए, ताकि हो सकता है न जाने कौन सी बात कब निकल जाए, उसके उसके लिए होता है कि यह ध्यान पूर्वक सुन रहे हैं, ये नहीं तो पता चला कान यहाँ पे है और ध्यान कहीं और है, वह अधिकृत श्रवण नहीं होगा। लेखनम भाषणात् भिन्नम अस्ति, लेखन जो है भाषण से भिन्न है। कैसे भिन्न है? आपको यह इस प्रश्न का उत्तर देना है कि लेखन जो है भाषण से भिन्न है तो वह किस तरीके से भिन्न है। बिल्कुल बिल्कुल क्लास तो होती ही है, फास्ट ही चल रहे हैं, अब इतना ज्यादा ना फास्ट चलो पता चला सारा क्वेश्चन टरका दें और आया कुछ ना। लेखनम भाषणात् भिन्नम अस्ति, लेखन भाषण से भिन्न है। लेखने गतिविधि आधारित प्रवाह अधिकम होती, लेखन में गतिविधि आधारित प्रवाह अधिक होती है। लेखने व्याकरणात्मक संरचना अधिक से अधिक संबंधित नहीं होती है, या लेख लेखनम प्रायः मुक्तम भवति, लेखन प्रायः मुक्त होता है, या लेखने पुनरावृत्त्याः अथवा संक्षेपीकरण से न्यूनता भवति, लेखन में पुनरावृत्ति या संक्षेपीकरण न्यूनता होती, अथवा नहीं यहाँ पे होना चाहिए और ना संक्षेपीकरण की, अब इतना भी ज्यादा संक्षेपीकरण, संक्षेपीकरण मतलब हाँ बिल्कुल सही है, बात सही है, संक्षेपीकरण से न्यूनता माने ज्यादा संक्षेप भी ना हो, एकदम बिल्कुल संक्षेप ना हो जाए और बार बार कोई चीज की पुनरावृत्ति ना हो, इस बात का ध्यान दिया जाएगा। ठीक है, बात डी बिल्कुल करेक्ट है। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर हम लोग चलते हैं, प्रश्न संख्या पंद्रह में। कश्यामपि, कश्यामणि नहीं, कश्यामपि संस्कृत कक्षायाम अधिकाधिकम संस्कृत प्रयोगेन लाभः भवति। किसी संस्कृत कक्षा में अधिक से अधिक संस्कृत प्रयोग से लाभ होता है। कौन सी लाभ होती है? सहज संस्कृत प्राप्त्यर्थम संस्कृत परिवेशस्य निर्माणं भवति। सहज संस्कृत प्राप्ति के अर्थ के लिए या प्राप्ति के लिए संस्कृत परिवेश का निर्माण होता है। सहज मतलब आराम से, सहज रूप से, आसानी से। छात्राः शब्दार्थान शब्दार्थान प्राप्नुवन्ति, छात्र शब्दों के अर्थ को प्राप्त करते हैं। श्रुतलेखनस्य अभ्यासार्थम आवश्यकम सोपानमिदम। श्रुत लेखन से सुन करके लिखी लिखने का अभ्यास आवश्यक रूप से यह हुए उस सोपान मतलब उस इकाई या चैप्टर या वो जो है उस सोपान में, उस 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 सोपान मतलब पाठ ही कह सकते हो, सोपान को सोपान ही कहते हो ऐसे, संस्कृत में अलग सोपान में सीढ़ी होती है। छात्र व्याकरण ज्ञानम सुगमतया अवगच्छन्ति। कह रहे हैं कि छात्र को व्याकरण ज्ञान सुगमता पूर्वक आए किसी संस्कृत की कक्षा में अधिक से अधिक संस्कृत प्रयोग से लाभ क्या होता है। तो प्रश्न संख्या पंद्रह का उत्तर ए बिल्कुल करेक्ट होगा कि सहज संस्कृत प्राप्ति के लिए संस्कृत परिवेश का निर्माण होता है। और इसीलिए आप लोग ध्यान दिए होंगे, अभी तो इस समय कम, लेकिन पहले जो है बहुत सारा मैं संस्कृत में वाचन करता, संस्कृत में श्लोक गायन करता, ताकि आप लोग को बारी बारी वो संस्कृत में बनी रहे, ताकि आप लोग करते रहें। हाँ बिल्कुल सोचते रहो।
<laughs> ध्यान से पढ़ते रहो। आयुष्मान भव, दिग्विजयी भव, चिरंजीव यशस्वी भव, कीर्तिमान भव। ठीक है, आगे चलिए देखिए, चलिए आगे देखते हैं। अधोलिखितं श्लोकं पठित्वा तदाधारित प्रश्नानां प्रश्न संख्या 16 से 21 विकल्प मात्रेषु समुचितम उत्तरम चित्वा लिखत। अब थोड़ा फास्ट हो जाएगा इधर से, क्योंकि फास्ट करने की आदत डाली हो जाएगा। येषां न विद्या न तपो न दानं ज्ञानं न शीलं न गुणो न धर्मः ते मर्त्यलोके भुवि भारभूताः मनुष्यरूपेण मृगाश्चरन्ति, मनुष्यरूपेण मृगाश्चरन्ति। ध्यान सुनिए, फिर से गाइए। येषां न विद्या न तपो न दानं ज्ञानं न शीलं न गुणो न धर्मः ते मृत्युलोके भुवि भारभूताः मनुष्यरूपेण मृगाश्चरन्ति, मनुष्यरूपेण मृगाश्चरन्ति। इसी तरीके का एक और श्लोक है जो मेरे दिमाग में आ रहा है, हम सोच रहे हैं कि हम उसका भी वाचन कर दें ताकि दिमाग में आपके रहे वो भी, वो भी श्लोक बार बार आता रहता है। आप लोग जो लोग संस्कृत पढ़ रहे होंगे शायद उनके दिमाग में हो सकता है कि वह श्लोक आ गया हो। कोई सोच सकता, सोचा हो तो बताए कि हाँ मैं कौन सा श्लोक सुनाने जा रहा हूँ। येषां न विद्या न तपो न दानम ज्ञानम न शीलम न गुणो न धर्म है। जिसके अंदर न तो विद्या हो, न तप हो, न दान हो, न ज्ञान हो, न शील हो, न गुण हो, न धर्म हो, न पढ़ना लिखना कुछ हो नहीं है जिसके अंदर, इसका मतलब वो या इस मृत्यु लोक पर अर्थात इस पृथ्वी पर केवल और केवल भार के समान और कुछ नहीं है। ठीक, और कुछ नहीं है, मृग के समान जो है बस इधर उधर दौड़े। यह उपजाति छंद में है। किस छंद में है ध्यान दीजिएगा, यह उपजाति छंद में, जब कभी क्वेश्चन आएगा तो कर लीजिएगा। इसी तरीके से एक और श्लोक है और यह किसे नीति शतकम में ही लिखा गया है। और एक श्लोक है इसी पर आधारित, वो क्या था अभी दिमाग मेरे आ रहा था, भूल गए। अच्छा, विद्या पर आधारित एक और श्लोक कि विद्या नाम नरस्य रूपम अधिकम प्रचन्न गुप्तम धनम विद्या भोग करी यशः सुख करी विद्या गुरुणाम गुरुः विद्या बंधुजनो विदेश गमने विद्या परा देवता, विद्या राजसु पूज्यते नहीं धनम विद्या विहीनः पशु। यह शार्दूल विक्रीडितम छंद जो उसमें लिखा गया है। तो कई जो है विद्या से संबंधित और यह नीतिगत बातें हैं, तो इसको आप लोग बिल्कुल ध्यान में रखें और प्रैक्टिस करते रहें। और ऐसा नहीं है कि बस यह आ गया तो दूसरा न आए, दूसरा वाला भी आ सकता है, इसलिए मैं वो भी कह दिया। और जो एक येषां न विद्या न तपो न दानम ज्ञानम न शीलम न गुणो धर्म, इस तरीके का एक श्लोक जो मैं बता रहा था, दिमाग पे चल रहा था, वो आ गया फिर से कि यसास्ति वित्तं स नरः कुलीनः स पाण्डितः स सुतवान् गुणज्ञः स एव वक्ता स च दार्शनीयः सर्वे गुणा कांचनमाश्रयन्ति। यह भी उपजाति में है, यह भी जो है अर्थ पद्धति के नित्य सत्कम, नित्य सत्कम के अर्थ पद्धति से ही लिया गया है, ठीक है। तो ध्यान दीजिएगा, यह श्लोक बहुत महत्वपूर्ण है, इससे संबंधित दो, दो तीन सौ श्लोक मैं बताया, उसको भी आप ध्यान दीजिएगा। चलिए चलते हैं क्वेश्चन पे। क्वेश्चन बहुत ही सरल है। क्या है कि ते मनुष्याः भूमौ भारः एव सन्ति, वे कौन से मनुष्य हैं जो भूमि पर भार के समान हैं? बताइए। ये विद्याहीन होते हैं जो वे, ये ज्ञानिनः, ये परम शीलाः, ये दानशीलाः। बताओ प्रश्न संख्या सोलह, उत्तर क्या बनना चाहिए? विद्या से हीन। येषां न विद्या, जिसके अंदर विद्या ही नहीं है वे, ठीक है। तो येषां न विद्या न तपो न दानम अज्ञानम न शीलम न गुणो न धर्म। बिल्कुल उच्चारण ही होना चाहिए। देखो संस्कृत में ऐसे बहुत सारे लोग हैं, मैं बताता हूं बार बार कि संस्कृत पढ़ाते हैं और संस्कृत का उच्चारण भी ठीक से नहीं कर पाते हैं ना। हाँ बिल्कुल बिल्कुल गा के ही पढ़ा रही है, लौक नहीं। <laughs> तो बिल्कुल आप लोग ना जब भी पढ़िए तो पढ़, जब देखिए एक बात बताएं, वो पढ़ते ही पता चले जिसका अब उच्चारण शुद्ध ना रहे और वो बताइए क्या पढ़ेगा और क्या पढ़ाएगा, हैं? वो केवल कोटा पूर्ति कर रहा है, क्वेश्चन देख के आंसर देख के बस रटा रटा उसी को इधर उधर कर रहा है और कुछ नहीं। अस्मिन् श्लोको भुवि इति इति पदस्य विशेषण पदम अस्ति। करें इस श्लोक में भुवि जो है, भुवि भारभूता, भुवि इस पद का विशेषण पद क्या है? विशेषण इसके पहले ही आता है, आपको पता ही है ना। किसी शब्द की विशेषता बताने के लिए उसके पहले काला घोड़ा ना, लाल गाय, इस तरीके से, तो उसके पहले ही आ जाता है। तो प्रश्न संख्या सत्रह में अगर आप इस तरीके से भी लगाओगे तो मर्त्य लोक, इस मृत्यु लोक अर्थात इस भूमि पर, अर्थात इस धरा पर, यहाँ पर, तो इसका क्या मृत्यु लोक से बताया गया है, मतलब विशेषता बताई जा रही है। मृगाश्चरंत इति पदस्य संधि विच्छेदः अस्ति। मृगाश्चरंत, मृगाः और चरंत, यहाँ जब विसर्ग वाला सकार में जाएगा वह दंती स फिर इस च के योग में आने से फिर तालव्य श में गया है, अर्थात प्रश्न संख्या अट्ठारह का सी सही होगा। क्या होगा? सी। यह विसर्ग जो है पहले इस सकार में जाता है विसर्जनीय श सूत्र से, और फिर यहाँ पर क्या हो जाता है, स्तुत्व संधि से क्या हो जाता है, शुत्व संधि से यह फिर क्या हो जाता है, शकार में चला जाता है। विसर्ग संधि मानी जाती है इसमें, सी करेक्ट है, ठीक है। येषाम इति पदस्य विभक्ति अस्ति, इसमें बताओ इस पद में विभक्ति कौन सी बनेगी? प्रश्न संख्या उन्नीस, उत्तर क्या बनेगा? काके की जिसके में आए, जिसके, यह किसका है? राम का, श्याम का, नहीं श्याम, जिसका शब्द अर्थ से ही पता चल रहा है, षष्ठी में आ रहा है। भूत इति पदे प्रत्ययः अस्ति, भूविभार भूताः, भूतः भूता भूतों में यहाँ पे बनेगा। तो अब बताओ यहाँ पे प्रश्न संख्या बीस में क्या बनेगा? तब प्रत्यय लगेगा, ठीक है। भूतः भूता भूतम, भूत क्या भूतः सही रहना चाहिए, उसको ज्यादा सही रहता है। प्रश्न संख्या इक्कीस, निम्नलिखितेषु किम पदे पदम नपुंसक लिंगे अस्ति। इसे बताओ कौन सा पद है जो नपुंसक लिंग में है। प्रश्न संख्या इक्कीस, आप जानते हैं कैसे समझ पाएंगे इसको? आप समझ पाओगे उससे, जिससे प्रत्यय से, ठीक। तो गुणः मृगः, यहाँ विद्या मतलब यहाँ तपः होना चाहिए, क्या होना चाहिए? तपः यहाँ हो जाए। अब देखो यहाँ पे ये लिख दिया तपः, तो यहाँ पे लिखो विद्या, ठीक है। चलो या यहाँ विद्या यहाँ तपः कर लो, हम ध्यान नहीं दिए, यहीं कर लो, तपः विद्या। प्रश्न संख्या इक्कीस में उत्तर क्या बनेगा? तो बनेगा तपः। क्या बन जाएगा? तपः। अच्छा, गति ही में कौन सा होता है? गति ही में, गति में कौन सा लिंग होता है? सभी लोग बताना। बिल्कुल सही, बिल्कुल सही। चलो भला एक दो लोग मिले तो सही। और विशेषज्ञ, हमको लगता है कि सभी लोग जो है कहीं बाहर क्लास क्लास में कहीं होंगे, और जो लोग घर पे वास्तव में बैठ के तैयारी कर रहे हैं वो पढ़ रहे हैं। चलिए इस, इस वाले गद्य को पढ़ लेते हैं, उसके बाद फिर इसको फिनिश करें। अधोलिखितं गद्यांशं पठित्वा तदनन्तरं प्रदत्त प्रश्नानां प्रश्न संख्या बाईस से तीस विकल्पात्मोत्तरेषु समुचितम उत्तरम चित्वा लिखत। अधोलिखित माने नीचे दिए गए, नीचे लिखे गए गद्यांश को पठित्वा माने पढ़ करके, तदंतर माने उसके बाद, प्रदत्त माने दिए गए प्रश्नों के उत्तर जो हैं, विकल्प में जो विकल्प दिया उस विकल्पों में से उत्तर को समुचित जो उत्तर है उसको चुन कर करके लिखो। क्या क्या है?
कस्मिंश्चिदरण्ये वसति स्म कोपि सिंह, किसी अरण्य में क्या वसति स्म माने बसता है। ध्यान देना, जब कभी ना पता रहे तो इस तरीके से लगा के स्म वगैरह लगा करके बनाया जाता है। अभी इसके बारे में जब व्याकरण अनुवाद कौमुदी पढ़ो, सॉरी रचना अनुवाद कौमुदी और क्या होता है, हाँ उसको जब पढ़ोगे तो क्लियर हो जाएगा। तो कस्मिंश्चिद अरण्ये वसति स्म कोपि सिंह, कोई सिंह जो है वह किसी जंगल में रहता है, उसका पता नहीं है कि फलाने जंगल में, ठिकाने जंगल में, मध्य प्रदेश के जंगल में कि किस जंगल में। पर्वतस्य गुहायाम सह दिवा अश्वपत, पर्वत की गुहा में, गुफा में वह दिन में, दिवा माने दिन में, अश्वपत माने सोता है, रात्रौ च और रात्रि में वने इतस्ततः परिभ्रमण पशून भक्षयत करें, और रात्रि में वन में इधर उधर घूम कर करके पशुन अभक्षत, पशुओं को क्या करता है, खाता है रात्रि में। कदाचित प्रभूतम आहारम कृत्वा, शायद वह प्रभूतम माने बहुत ज्यादा आहार ग्रहण करके, माने कर, कृत्वा माने करके, माने खा करके, अयम सिंह, यह सिंह कस्यचित वृक्षस्य छायायाम सुखेन अश्वपत, किसी वृक्ष की छाया में जो है क्या हुआ, सुखपूर्वक, सुखपूर्वक क्या हुआ, सो गया। अब जब सो गया तब क्या बात हुआ, तब क्या हुआ, ततः वहां बहवः मूषकाः विलात निर्गत्य सानंदम सिंहस्य शरीरे अनृत्यन इतस्ततः, वहां पर बहुत सारे मूष बिल से, बिलात पंचमी लगा, बिल से निकल करके निर्गत्य, निर उपसर्ग के साथ में ध्यान देना लगा है ल्यप प्रत्यय, निर्गत्य, यहाँ पूछेंगे इसमें कौन सा प्रत्यय है, ल्यप प्रत्यय। सानंदम सिंहस्य शरीरे, आनंद के साथ में सिंह के शरीर पर इधर उधर नाचने लगे। तेन पीड़ित, उससे पीड़ित, किससे पीड़ित, चूहा से नहीं, चूहे के डांस से पीड़ित, चूहा से पीड़ित नहीं। लोग कहते हैं ना कि हम तुमसे नहीं पीड़ित हैं, तुम्हारे कर्म से परेशान हैं, वही बात है। तो तेन पीड़ित माने उससे पीड़ित, सिंह प्रबुद्ध अभवत, सिंह प्रबुद्ध मान सिंह जाग उठा, तम प्रबुद्धम दृष्ट्वा, उसको जगा हुआ देख करके, पलायन्ते सर्वे मूषकाः विलम, सभी मूष कहाँ भाग गए, कहाँ भागते हैं, पलायन्ते बिल में, बिल को भागते हैं, बिल में यहाँ पे लिखा है, बिल को, बिल में भागते हैं। तेषाम कमपि मूषकम गृहणात सिंह करते हैं, उसी में से कोई एक मूष था जो उसके हाथ से करतल से पकड़ लिया गया। तदा सह मूषक आर्त स्वरेण अवदत्, तब वह मूष जो था आर्त स्वर माने थोड़ा विनम्र भाव में बड़ा करुण स्वर में बोलता है, हो महाराज त्वम कील पशु नाम राजा, आप तो पशुओं के राजा हैं, कैसे राजा भाई आप हमको पकड़ ले रहे हैं, मार कर परेशान कर रहे हैं। प्रसिद्ध तव पराक्रम, आपका पराक्रम देखो खूब एकदम खुशामद कर रहा है ना, प्रसिद्ध तव पराक्रम, आपका पराक्रम जो है प्रसिद्ध है। अहम तु क्षुद्र जंतु हो, मैं तो बहुत छोटा प्राणी हूँ, छोटा जंतु हूँ। मम अपराध तावत क्षमस्व, मेरे अपराध को आप क्षमा कर दें। मां मा जही, मुझे ना मारें। मई दयाम कुरु, मेरे ऊपर दया करें। कदाचिद हम करिष्यामि तब सहाय्यम, कदाचित हो सकता है मैं कभी मैं आपको सहायता करूंगा, करूं ऐसा।
इति ऐसा एतद् तस्य आर्तवचनं श्रुत्वा, इस प्रकार के उसके आर्तवचन को सुन करके सिंह तमुचवत, सिंह तब बोलता है, और जो बोलता है वह इस वाले पैसेज में यहाँ पर नहीं लिखा गया है, ठीक है। अब या तो फिर CTET में वह छपा ही ना हो, या फिर ये सोचिए कि इतने से ही बात वह काट करके इतना ही बात लिख करके दिया। अब क्या बोला, क्या एग्रीमेंट हुआ है नहीं पता। आगे देखते हैं क्वेश्चन। मूषकाः कुतः निर्गच्छन्ति स्म, मूष कहाँ से निकलते थे ये बताओ, कहाँ से? तो प्रश्न क्या हो जाएगा, प्रश्न का उत्तर क्या हो जाएगा? बिल से निकलते थे। कहाँ से? बिल से। एक कथा हमको बताने का मन कर रहा है, लेकिन प्रश्न के हो जाने देता हूँ। मूषकाः कुत्र नृत्यन्ति स्म, अभी अभी तो यह, यह था ना कि कुत्र नृत्यन्ति, कहाँ नाचते थे? तो सिंह के शरीर पर। प्रश्न संख्या तेईस में उत्तर क्या हो जाएगा? सिंह के शरीर पर। अब इसके लिए पैसेज फिर से पढ़ने की कोई जरूरत नहीं, जो लोग ध्यान से पढ़े होंगे सब बता देंगे। सिंह एकम मूषकम केन अगृह्णात्, किससे पकड़ लिया था? तो बाहुबली नहीं, करतले न, हाथ में पकड़ा था। ध्यान दीजिए किसमें आ गया था वो, चाप लिया था हाथ में न प्रबुद्धव, तब यहाँ कहाँ गया? करतले न, न करतले न। तो इसको आप देख लीजिए, यहाँ पर हो जाएगा सी करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट वाले क्वेश्चन में आ जाते हैं। जही इति क्रियापदस्य लकारः अस्ति, इस क्रियापद का लकार क्या है? प्रश्न संख्या पच्चीस। जही मुझे ना मारे, मुझे मत मारो, आज्ञार्थ या विनय कर रहा है तो लोट लकार में जाएगा, लंग लकार नहीं जाएगा, लट लकार वर्तमान लिट लकार भविष्य नहीं, ये तीनों लकार नहीं होंगे, डी वाला करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट ले लेते हैं। कस्मिंश्चित् अरण्ये पदस्य संधि विच्छेदः अस्ति, इस वाले को करो, ध्यान देना यहाँ पे बिंदी लगी है, आप उसको हिसाब से पकड़ोगे तो पकड़ में आ जाएगा, ठीक। हाँ अपादान बनाओ, सब बनाओ। गति में तीन प्रत्यय होते हैं और तीन प्रत्ययांत सभी के सभी क्या होते हैं? स्त्रीलिंग होते हैं। अरे क्या बात है, गजब मजा ला दिए बेटा, हैं, वाह क्या बात है, क्या बात है, आनंदम। ये नाम बदल करके कोई आ रहा है या फिर सत्यनाम से आ रहे हैं, हैं? या स्थान परिवर्तन तो कहीं नहीं हो रहा है, सत्ता परिवर्तन तो नहीं हो रहा है। प्रश्न संख्या छब्बीस, उत्तर क्या बनेगा? कस्मिंश्चित अरण्य का द बन गया है, यहां से बी वाला आपका करेक्ट हो जाएगा। सत्ताईस में आ जाओ। मई इति पदे विभक्ति अस्ति। अब देखो यहाँ पढ़ लो आ जाएगा मई दयाम कुरु, मेरे ऊपर दया करिए। अब बताओ मेरे पर दया करिए, तब प्रश्न संख्या सत्ताईस में हिंदी निकालोगे तब भी काम बन जाएगा, सप्तमी आ जाएगा। हुआ सप्तमी, मैं पेपर से सप्तमी बना लो। अट्ठाईस, सिंह केन पीड़ित आसीत्, सिंह किससे पीड़ित था भाई, किस परेशानी से परेशान था? थोड़ा तगड़ा, थोड़ा तगड़ा लगाओ, धड़ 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 धड़, दो चार लोग उत्तर कर रहे हैं और सभी लोग जैसे लग रहा है पूड़ी खाने आए हो। दैट देखो जब उत्तर नहीं करोगे ना तो गलती होता रहेगा। और लाइक भी देख रहे हैं बहुत कम लोग अब करते हैं, चलो कोई बात नहीं, लाइक का अपना अपना कंडीशन है। सिंह केन पीड़िता अभवत, केन पीड़िता आसीत, तो कह रहे हैं मूषकाणाम नृत्येन, उन्होंने इतना ते नाचत रहने उसके सिर पे, उससे परेशान था वो, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन में निर्गत्य इति पदे प्रत्ययाः अस्ति, मैं जानता था प्रत्यय पूछेंगे कि निर्गत्य में कौन सा होगा। निर उपसर्ग लेप प्रत्यय, ध्यान देना, लेप का य शेष बचा है। जब कभी किसी धातु के पहले उपसर्ग लगा हो और अंत में य लगा हो तो आप समझ लेना कि वह लेप प्रत्यय वाला यह है, और इसके लिए पहले उपसर्ग का होना जरूरी है। और यह CTET का सबसे बड़ा रिश्तेदार है, ठीक। लेप जब प्रत्यय पूछते हैं तो लेपे वाला ज्यादा पूछते हैं। अत्र तत्र इत्यर्थे किम अव्यय पदम प्रयुक्तम, अत्र तत्र माने यहाँ वहां, इसके लिए कौन सा अव्यय पद इसमें प्रयोग किया गया है आप उसको बता दो। हाँ, डांस से परेशान थे, ठीक है, अब बता दो। लीजिए हम कर दे रहे हैं, हाँ कर दो, कर दो भाई, काहे ना कर रहे थे अभी तक, अभी तक करबा ही ना किए तुम, कर दो जल्दी करो। चलो आगे देखते हैं, इस प्रश्न का उत्तर क्या बनेगा। अत्र तत्र इत्यर्थे किम अव्यय पदम प्रयुक्तम, तो इतस्ततः, ठीक है, इतस्ततः बना है, ठीक है, यह अव्यय पद इसका प्रयोग हुआ है। तो अभी तक आप लोगों को यह पूरे के पूरे मैं तीस क्वेश्चन करवा दिया, समझाते हुए कराया, बिल्कुल अच्छे से करवाते हुए करवा दिया हूं। अब आप लोगों को क्लास कैसा लगा जरूर बताइएगा। जो लोग लाइक ना किए हों वो लोग लाइक कर दें अगर अच्छा लगा हो तो, ठीक, और शेयर ना किए हो तो शेयर तो सभी लोग कर दें, ठीक, नहीं तो हम यही कहेंगे कि गुरु से कपट और न मित्र से चोरी, और के होई निर्धन के होई कोढ़ी, के होई निर्धन के होई कोढ़ी, मणिः साडोणीढः समर विजयी हेति दलितो मदक्षीणो नागः शरदि सरितः श्यान पुलिनाः कलाशेष चंद्रः सुरत मृदिता बालवनिता तानिं नाशोभन्ते गलित विभवाश्चार्थिषु नराः। बताओ मैं कौन सा कौन सा छंद में गाया हूं? कोई जो बुद्धिजीवी हैं, जो जान रहे हैं।
जल्दी बताओ कौन सा छंद गाए हैं, जल्दी बताओ सभी जो लोग जान रहे हो बताएं। वरम पक्ष छेदः समदमघवन्मुक्त कुलिश प्रहार रुद्गच्छद बहुल दहनोद्गार गुरुभिः तुषाराद्रेह सुनो रहः पितरि क्लेश विवसे न चाशौ सम्पातः पयसि पयसां प्रत्युरुचितः। नहीं बता पाए आप लोग, अब बताओ। रस ही रुद्रशिना यमन सब लागह शिखरिणी, यमन सब लागह शिखरिणी। रस है रुद्रशिना यमन सब लागह शिखरिणी। ये टोन है, यह लाइन है, ऐसी तरीके से शिखरणी वाले जितने भी छंद होते हैं वो गाए जाते हैं। शिखरणी आप लोग थोड़ा ध्यान नहीं देते हैं। हुँ? और जो एक एक अच्छा ये वाला छंद बताओ, वंशस्थ छंद कैसे गाते हैं? ठीक, वंशस्थ छंद। जतौ तु वंशस्थमुदीरितं जरौ, जतौ तु वंशस्थमुदीरितं जरौ। और इसमें वंशस्थ छंद में क्या है, किरातार्जुनीयम देखोगे मैक्सिमम श्लोक उसके सब क्या हैं, सबके सब वंशस्थ छंद में लिखे गए हैं। जतौ तु वंशस्थमुदीरितं जरौ, सुनते सुनते आ जाएगा, एक आध दो टोन हमारा गा रहे हैं ना, सुने रहोगे तो कभी आएगा, पकड़ लोगे कट से। जतौ तु वंशस्थमुदीरितं जरौ, जतौ तु वंशस्थमुदीरितं जरौ, बिल्कुल पूरा हो गया। जगण तगण जगण रगण, जगण तगण जगण रगण, श्रियः कुरूणामधिपश्य पालिनीं प्रजासु वृत्तिं यमयुक्तवेदितुं सवाणिलिङ्गिः विदितः समाययौ युधिष्ठिरं द्वैतवने वनेचरः। कृतप्रणामास्य महिमहि भुजे जितां सपत्नेन निवेदयिष्यतः। न विव्यथे तस्य मनो न हि प्रियं प्रवक्तुमिच्छामि तिमृषाहितशिणः जतौ तु वंशस्थमुदीरितं जरौ, जतौ तु वंशस्थमुदीरितं जरौ। चलिए ठीक है, सभी लोगों को नमस्कार, सभी लोगों का कल्याण हुए, सभी लोग उन्नति करें। चलिए अब मिलेंगे कल नेक्स्ट क्लास में। तो सर्वे भवन्तु सुखिनः, सर्वे सन्तु निरामयाः, सर्वे भद्राणि पश्यन्तु, मा कश्चित् दुःख भाग् भवेत्।